Hello everyone, I welcome you all at Pathfinder platform. Pathfinder platform में आपका स्वागत है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम पॉलिटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक recusal of judges को एक्सप्लेन करेंगे। देखिए अभी हुआ क्या है, राहुल गांधी जी का जो modi surname case है वो चला गया Supreme Court के अंदर। Supreme Court में उसमें सुनवाई हो रही, आज से ही सुनवाई स्टार्ट हुई है। बट यहाँ पर Supreme Court के जज जो है बी आर गवई, जो उसकी सुनवाई कर रहे हैं, जो उसको हेड कर रहे हैं इस बेंच को, वो कह रहे हैं कि Rahul Gandhi case के अंदर से क्या मैं हट जाऊं। और ऐसा वो क्यों कह रहे हैं, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। क्या होता है recusal of judges case, क्या होता है उससे रिलेटेड जो भी केसेज है, ठीक है, Supreme Court के द्वारा जो भी केसेस दिए गए हैं, प्रोसेस ऑफ recusal क्या होता है, ये सारे के सारे इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। बट बिफोर दैट थोड़ा सा हम बात कर लें इस केस के बारे में। देखिए थर्टीन अप्रैल 2019 को कर्नाटका के अंदर एक रैली को संबोधित कर रहे थे राहुल गांधी, और उसके अंदर ये बोलते हैं कि सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है, चाहे वो ललित मोदी हो, नीरव मोदी हो और चाहे नरेंद्र मोदी हो। इस तरह से इसके अंदर बोला जाता है। यहाँ पर फिर एक पूरन मोदी नाम के एमएलए हैं जो गुजरात असेंबली से एमएलए हैं बीजेपी के, उनको वो राहुल गांधी के ऊपर केस कर देते हैं। वो कहते हैं कि मोदी जो समुदाय है उसकी जो फीलिंग्स है उसको आहत करा गया है किसके द्वारा, उसको डिफेम करा गया है किसके द्वारा, राहुल गांधी के द्वारा। तो इस तरह से वो एक तरह से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर यहाँ पर एक केस फाइल कर देते हैं राहुल गांधी जी के खिलाफ। मार्च 23, 2023 को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सूरत के अंदर ये जजमेंट देता है कि राहुल गांधी इसके अंदर पक्का पक्का एक तरह से दोषी है और उनको दो साल की सजा होनी चाहिए, दो साल की जेल उनको होगी। इसके बाद मार्च 24 को अगले दिन ही राहुल गांधी की जो लोकसभा की मेंबरशिप है उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, उसको रद्द कर दिया जाता है। अब इसके पीछे जो है वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट का सेक्शन 8 क्लॉज 3 है, जो ये बोलता है कि अगर कोई भी एमपी या एमएलए है उसको दो साल से ज़्यादा की अगर सजा हो जाती है तो उस केस के अंदर उसको उसकी जो सदस्यता होती है वो रद्द हो जाती है। अगर मान लीजिए दो साल से या फिर उससे ज़्यादा से कोई भी इम्प्रिजनमेंट अगर उसको हो जाता है, है ना, जेल अगर उसको हो जाती है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और जब वो छूट कर आएगा उसके छः साल तक वो क्या करता है, वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। मतलब अगर Supreme Court से भी राहुल गांधी को अभी राहत नहीं मिलती है तो 2024 का इलेक्शन राहुल गांधी नहीं लड़ पाएंगे, राइट। तो I hope this is clear to everyone. इसके बाद क्या होता है, अप्रैल 20 को सेशन कोर्ट भी रिजेक्ट कर देता है, राहुल गांधी की जो प्ली होती है उसको रिजेक्ट कर देता है। फिर राहुल गांधी हाई कोर्ट के अंदर अप्लाई करते हैं और हाई कोर्ट भी 7 जुलाई को उसकी कन्विक्शन को स्टे लगाने से मना कर देता है। तो मतलब राहुल गांधी डिस्क्वालीफाइड ही रहे हैं अभी तक। तो राहुल गांधी फिर क्या करेंगे, अब Supreme Court के अंदर चले जाएंगे और Supreme Court के अंदर सुनवाई के लिए दो जजेस की बेंच होगी, जिसके अंदर एक जज है बी आर गवई और दूसरे जज है पी के मिश्रा। आज से सुनवाई स्टार्ट हुई थी 21 जुलाई से। आज कुछ जजमेंट भी इसके ऊपर आया है बट उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग बात हुई है, जो बी आर गवई हैं जो कि हेड कर रहे थे इस बेंच को, उन्होंने कहा है कि क्या मुझे इस केस से हट जाना चाहिए। क्यों हट जाना चाहिए, क्यों उन्होंने ऐसा कहा है, चलिए आइए डिस्कस अपन करते हैं इसको। इससे हम समझेंगे इस पिक्चर से कि देखिए मान लीजिए एक जज है, ठीक है, ये है पार्टी ए, ये है पार्टी बी, इन दोनों में लड़ाई हो जाती है।
है ना, और ये जाते हैं जज के पास। अब क्या है कि जज का एसोसिएशन है पार्टी ए से, मान लीजिए पार्टी ए का भाई है ये जज, ठीक है, इसका भाई है, ठीक है, इसका एक एसोसिएशन है, पर्सनल एसोसिएशन है। तो अगर जजमेंट कोई भी ये देता है तो क्या ऐसा नहीं लगेगा, मान लीजिए पार्टी ए के फेवर में जजमेंट देता है तो क्या बी को ऐसा नहीं लगेगा कि अरे ये तो भाई थे तो क्या हुआ, इन्होंने पर्सनल एसोसिएशन के अंदर जजमेंट दिया है, ये तो मेरा जजमेंट तो बायसनेस के अंदर चला गया है, राइट। तो ऐसा लगेगा तो जस्टिस डिलीवर जो होगा वो फेयर नहीं होगा, कि जज को ऐसा दिखना चाहिए कि वो एक्ट कर रहा है फेयरली। मान लीजिए ऐसा भी हो सकता है कि जज जो है उसका क्या है, उसका यहाँ पर एक तरह से आ, इसकी कंपनी के अंदर कुछ शेयर्स हैं, ठीक है, तो इसकी कंपनी के अंदर कुछ शेयर है तो उसने इसके फेवर में जजमेंट दे दिया। तो बी को ऐसा नहीं लगना चाहिए। बात यह है कि बी को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि उसके साथ अन्याय हुआ है, उसके साथ फेयर एक्ट नहीं हुआ है। तो इसी केस के, इसीलिए जजेस क्या होते हैं, जनरली अपने आप को रिक्यूज कर लेते हैं। जजेस कहते हैं यार हम इसके अंदर से बाहर चले जाते हैं, इसमें हमारा कुछ एसोसिएशन यहाँ पर रख रहा है। भारत के अंदर recusal of judges कैसे होता है ये मैं आपको डिटेल के अंदर समझाऊंगा, बट, बट अभी जो बेसिक लाइन ऑफ अंडरस्टैंडिंग है समझिए। When there is a conflict of interest, a judge can withdraw from hearing a case to prevent creating a perception that she carried a bias while deciding on the matter. ठीक है, तो वो अपने आप को अलग यहाँ पर कर लेता है, जज जो होता है वो अपने आप को कर लेता है। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कैसा भी हो सकता है, जैसे मैंने कहा आपको litigation to have a prior और पर्सनल एसोसिएशन है विद ए पार्टी, मान लीजिए भाई है, या फिर मान लीजिए कोई कंपनी है उसके अंदर क्या है, उसके अंदर शेयर है उसके, तो उसने क्या करा, उसको फेवर कर दिया है, तो ऐसा हो सकता है इसके अंदर। The practice stem from the cardinal principle. देखिए cardinal principle due process of law, due process of law ये कहता है कि कोई भी अपने केस के अंदर खुद जज नहीं हो सकता, ठीक है। तो अब इस केस के अंदर कैसे, इस केस के अंदर देखिए मान लीजिए भाई है, तो भाई ये तो एक तरह से जो जजमेंट है वो क्या है, ए के फेवर में इसलिए गया है क्योंकि ये भाई है इसके अंदर, तो अपने ही जज, अपने ही केस के अंदर ए एक तरह से क्या हो गया, एक तरह से जज बन गया, क्योंकि उसका भाई और वो एक तरह से पर्सनल एसोसिएशन में है, राइट। तो एनी इंटरेस्ट और conflict of interest would be ground to withdraw from a case since a जज हैज ए ड्यूटी टू एक्ट फेयर। जज हमेशा फेयर एक्ट करना चाहिए, इसलिए कोई भी अगर केस होता है तो उसके अंदर से उसको विड्रॉ कर लेना चाहिए, ऐसा recusal of judges को बोलते हैं। अभी भारत के अंदर कैसा recusal of जज है और बी आर गवई ने क्यों यहाँ पर एसोसिएशन, क्या एसोसिएशन था बी आर गवई का, ये अपन डिस्कस करेंगे। But before that I want to let you know that Pathfinder platform आपके लिए एक उड़ान बैच लेकर आया है। This Udaan batch is very very affordable batch, सिर्फ 7,999 रुपीज के अंदर वो सारे फीचर्स जो कि एक यूपीएससी एस्पिरेंट को चाहिए, यूपीएससी सीएससी एस्पिरेंट को चाहिए, 900 प्लस आवर्स का live classes, mains test series, prelims test series, live answer writing program, comprehensive coverage of syllabus will also be there, free mains mentorship और interview guidance program will be there, toppers class होगी, टॉपर्स मेंटरशिप यहाँ पर आपको करेंगे आकर टाइमली, ठीक है। और यहाँ पर आप वेल प्लान शेड्यूल के अंदर प्रिपरेशन करेंगे, ये सभी चीजें आपको seven thousand nine hundred ninety nine rupees के अंदर मिलेगी। ध्यान रखें यहाँ पर जो आपको कोड यूज करना है वो LIVEDV कोड यूज करना है। ये बात भी ध्यान रखनी है कि पच्चीस जुलाई, ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से प्राइस हाइक होने वाला है, बिकॉज ये प्राइस बहुत कम है, एटलीस्ट थर्टी फाइव परसेंट तो इसके अंदर हाइक होगा ही होगा। तो आप ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से पहले पहले अपना क्या करें, अपना यहाँ पर Subscription करवा लें। First August is the date जब ये बैच स्टार्ट होगा। इसी के साथ हमने बहुत सारे ऑप्शनल भी स्टार्ट कर दिए हैं, आप कॉम्बो Subscription भी ले सकते हैं, जैसे उड़ान प्लस ज्योग्राफी आप ले सकते हैं fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees के अंदर। इसी तरह से पीएसआर ऑप्शनल और उड़ान बैच दोनों उसी सेम प्राइस के अंदर fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees के अंदर ले सकते हैं। हिस्ट्री ऑप्शन भी आप ले सकते हैं और अलग भी ऑप्शन आप ले सकते हैं, जैसे ज्योग्राफी ऑप्शन आप अलग से ले सकते हैं। फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। पीएसआई ऑप्शन फिफ्टींथ अगस्त से स्टार्ट होने वाला है, सिर्फ seven thousand nine hundred ninety nine rupees के अंदर रहेगा। इसी तरह से हिस्ट्री ऑप्शनल और एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शन भी आप यहाँ पर ऑप्शनल भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। ये हमारी टीम है जो डिफरेंट इनोवेटिव मैनर के अंदर आपको टीचिंग यहाँ पर प्रोवाइड करती है। आइए समझते हैं क्या बोला आ, जो जस्टिस ने क्या बोला। यहाँ पर देखिए उन्होंने बोला there is some difficulty. B R Gavai ऐसे बोल रहे हैं कि कुछ डिफिकल्टी ऑन माय पार्ट। मेरे जो पिताजी थे ना वो एसोसिएटेड थे Congress पार्टी से और चालीस साल तक वो एसोसिएट रहे, इसके भाई भी एसोसिएटेड रहे Congress पार्टी से। तो ये बोल रहे हैं so in this background you have to take a call. उनसे पूछ रहे हैं सामने वालों से कि आपको टेक, आपको एक कॉल लेनी पड़ेगी whether I should take the matter और नॉट। क्या मैं इस मैटर को लूँ, अगर इस मैटर को लेता हूँ कहीं आपको कोई दिक्कत तो नहीं है। उस वाले एग्जाम्पल की बात करो, पार्टी बी से पूछ रहे हैं कि भाई ये मेरा भाई है तो कहीं आपको दिक्कत तो नहीं है इसका केस अगर मैं भाई हियर कर लूँ तो। तो, तो यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर महेश जेठमलानी जो सीनियर एडवोकेट है, जो पूरन मोदी जी की तरफ से यहाँ पर लड़ रहे हैं, राइट, उन्होंने कहा है कि वी हैव नो ऑब्जेक्शन, हमको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, आप आराम से यहाँ पर सुनवाई कर सकते हैं। तो ये होता है recusal, जिसके अंदर जज खुद ही अपने आप को क्या कहता है, अपने आप को दूर कर लेता है अगर वो कोई एसोसिएशन यहाँ पर उसका हो रहा है तो। भारत के अंदर ये कैसे होता है, देखिए भारत के अंदर ये है कि recusal जो होता है ना वो जज की तरफ से ही आना चाहिए। ऐसा नहीं कि पार्टी भी बोल रही है तो उसके प्रेशर में आकर जज हट गया, राइट, ऐसा नहीं होना चाहिए। जज की तरफ से जज का कुछ का कॉन्शियस जो होगा, खुद की अंतरात्मा जो है, खुद का डिस्क्रिप्शन रहता है जज का to disclose any potential conflict of interest. या तो हो सकता है वो इस केस के अंदर जीवी जो बी आर गवई है वो ये भी हो सकता था कि वो बताते ही नहीं और केस को सुन लेते, या फिर पार्टी बी अगर अपोज करते तो हो सकता था कि वो नहीं हटते, राइट, ऐसा भी हो सकता है। It completely on the discretion of what, on the discretion of the जज। In above case justice Gavai was upfront, उन्होंने पहले ही बता दिया कि देखो मेरे पिताजी का एसोसिएशन था, Congress पार्टी के लीडर थे, फिर बाद में ऐसा आपको फील नहीं होना चाहिए कि हमारे साथ कुछ अन्याय हुआ है। However since the complainant himself, complainant ने खुद ने कहा कि हमको कोई इसके अंदर ऑब्जेक्शन नहीं है, तो फिर इन्होंने क्या कर रहा है, ये ही इसके अंदर कंटिन्यू रहेंगे, ठीक है। तो अब रूल क्या है recusal की, ये आप सुन लीजिए, दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट। कोई भी फॉर्मल रूल इस तरह से नहीं है, it is completely on the discretion of the जजेस। अगर वो हटना चाहते हैं, अगर उनकी अंतरात्मा ऐसे बोलती है या फिर उनको ऐसा लगता है, पर फिर भी Supreme Court ने यहाँ पर इस तरह से कह रखा है, Ranjit Thakur versus Union of India case के अंदर कह रखा है कि जज को कैसे लगे, भाई ये भी तो होना चाहिए जज को कैसे लगे। अगर मान लीजिए कोई पार्टी है, ठीक है।
जो पार्टी, जैसे वहां पर अपने उस एग्जाम्पल के अंदर पार्टी बी है, पार्टी बी के अंदर के दिमाग के अंदर कोई एप्रीहेंशन हो रहे हैं कि यार मेरा जज, मेरा जज जो है वो तो क्या है, वो बायस हो सकता है, तो इस केस के अंदर recusal कर लेना चाहिए किसको, जज को। तो यहाँ पर देखिए, in Ranjit Thakur versus Union of India case, the Supreme Court held that the test of likelihood of the bias is the reasonableness of the apprehension in the mind of the party. Party के माइंड में कितना जो एप्रीहेंशन है उसका क्या रीजनेबलनेस है वो जज को सोचना चाहिए। अल्टीमेटली डिस्क्रिप्शन जो होगा वो जज के ऊपर ही होगा। द जज needs to look at the mind of the party before him. उसके सामने जो पार्टी है उसके अपना खुद का माइंड ना यूज करके ये उसको देखना चाहिए कि पार्टी के माइंड के अंदर क्या चल रहा है, वो देखकर फिर उसको डिसीजन लेना चाहिए। तो ये रूल ऑफ recusal है भारत के अंदर, किस तरह से जजेस जो होते हैं recusal करते हैं। तो ये पूरा केस मैंने आपको ये एक्सप्लेन करा है। जब Rahul Gandhi जी का केस Supreme Court के अंदर पूरा हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके ऊपर भी एक एनालिसिस आपको दे दिया जाएगा। तो that's all for today's class. Thank you so much for listening me so kindly. Bye bye, take care and have a nice day.